Hello ji I hope आप सब बहुत खुश होंगे अपनी लाइफ में और कुछ अच्छा कर रहे होंगे अपनी लाइफ में। मेरा नाम है आयुष और मैं आप सबका दिल से स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल पे। आज का जो टॉपिक होने वाला है हमारा, वो होने वाला है बुक्स के ऊपर। हम सभी को पता है कि यार बुक्स को पढ़ना कितनी अच्छी हैबिट है और ये सिर्फ एक अच्छी आदत ही नहीं है, बल्कि ये एक कॉमन हैबिट है जितने भी दुनिया में सक्सेसफुल लोग हैं उनके बीच में। तो इससे हमें पता चलता है कि बुक्स को पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है। और एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, ये मैंने किसी या तो वीडियो में देखी थी या किसी कहीं पढ़ी होगी, ये नहीं याद आ रहा कि मैंने कहाँ देखी है कहाँ पढ़ी है, बट बात मैं आपको बताता हूँ, सीन बात क्या था क्या थी। तो जितने भी ये बुक्स हैं, ये जितने भी राइटर्स ने लिखी होती हैं यार, वो बहुत कई तो बुक्स केवल महीने नहीं कई साल लगाने के बाद लिखी होती हैं। और सारे ही राइटर्स जो होते हैं यार, मतलब मोस्ट ऑफ the writers जो होते हैं बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं अपनी लाइफ में। और ये वो लोग होते हैं जिनसे मिलना, मतलब हमारे और आपके जैसे लोगों को मिलना बहुत मुश्किल है। और वो लोग अपने पूरी ज़िंदगी की लर्निंग्स को निचोड़ करके एक बुक में डालते हैं। ये ऐसे समझ सकते हैं हम कि सपोज़ मैं या फिर आप कोई बुक लिखेंगे अपनी लाइफ के ऊपर या फिर आ, किसी टॉपिक के ऊपर जिसमें हम एक्सपर्ट हैं, तो हम कितनी ज़्यादा डिटेलिंग में उस चीज़ को सोचेंगे और लिखेंगे, फिर कितना टाइम इन्वेस्ट करेंगे उसमें और कितनी बार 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 चेक करेंगे उस चीज़ को। तो ऐसे ही सारी बुक्स लिखी जाती हैं, इसीलिए इन बुक्स की बहुत कीमत होती है। मतलब इसलिए कहा जाता है कि मतलब एक बुक भी हमारी ज़िंदगी को बदल सकती है, इतनी कीमती होती हैं ये बुक्स। तो इसलिए हमें बुक्स पढ़नी चाहिए। बट प्रॉब्लम ये आती है, मेरे को भी आई थी, आती है अभी भी और आपको भी आती होगी, कि हमें पता है कि बुक्स पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है, बट हम पढ़ नहीं पाते क्योंकि हमारा मन नहीं करता। तो यार ये ना बहुत कॉमन सी चीज़ है, मतलब ये बहुत नॉर्मल है इस एरा में तो बहुत ही ज़्यादा। अब सीन ये है कि जब से यूट्यूब शॉर्ट्स आया है, इंस्टाग्राम रील्स आई है, तो हमारा अटेंशन टू फोकस और भी ज़्यादा कम हो चुका है। मतलब हम हमें आदत है वो पाँच पाँच छः छः सेकंड्स की रील्स को और शॉर्ट्स को स्क्रॉल करने की, जिसकी वजह से हम चीज़ों पे इतना अटेंशन दे ही नहीं पाते कि हम बुक पढ़ पाएँ। बुक को पढ़ने के लिए हमारा बहुत, मतलब हमें फोकस्ड मैनर में बुक पढ़ना पड़ेगा, अदरवाइज़ वो एक सिंपल सी रीडिंग होगी, हमने पढ़ते चले गए पढ़ते चले गए और लास्ट में हमें पता ही नहीं होगा कि हमने पढ़ा क्या था। तो इस केस में सबसे बेस्ट चीज़ मैं आपको बताता हूँ जो मैं करता हूँ अपने लिए। पहले एक एग्जाम्पल बताता हूँ आपको। दो टाइप के होते हैं जिम में जाने वाले बंदे। एक होते हैं जो एक भी दिन स्किप नहीं करते, चाहे वो बारिश आ रही हो, चाहे कोई फंक्शंस हो, चाहे कुछ भी हो, तो उनकी बॉडी अलग ही डिफाइंड होती है। और एक होते हैं मेरे जैसे बंदे जिन्हें बस थोड़ी बहुत हेल्थ चाहिए, ठीक है, मतलब कभी कभी चले जाते हैं जिम, ऐसा वाला सीन होता है। मतलब हमें सिर्फ हेल्थ चाहिए, हमें बॉडी से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं है। सेम चीज़ होती है रीडिंग में भी। दो टाइप के बंदे होते हैं। एक होते हैं जो दिलो जान से पढ़ते हैं, दिन में उनकी रीडिंग जो होती है, सेटिंग होती है, बहुत लंबे लंबे टाइम की होती है, वो बुक्स को शायद दो दो तीन तीन दिन में ख़त्म कर देते हैं। तो यार वैसा बनना तो बहुत मुश्किल होता है इनिशियली। कोशिश करें आप सेकंड ऑप्शन चूज़ करने की, जो थोड़ा थोड़ा रीड करते हैं, जिन्हें बहुत ज़्यादा ही ऐसा नहीं है कि हमें साल में पचास बुक्स ख़त्म करनी है या फिर हमें एलॉन मस्क और बिल गेट्स की तरह बुक पढ़ना है, तो वो तो यार हो जाएगा, बट उसमें बहुत टाइम लगता है। स्टार्टिंग में मेरे और आपके जैसे बंदों को क्या करना चाहिए, दिन में दो पेज का टारगेट रखना चाहिए। और वो भी कैसे रखना चाहिए कि सपोज़ ये <laughs> इस टाइप की बुक से ज़्यादा पढ़ लोगे, मैं दूसरी बुक का एग्जांपल देता हूँ। सपोज़ ये बुक है, अगर ये बुक मैंने उठाई तो मैं क्या, मतलब मैं आपको सजेस्ट करता हूँ एज बिगनर आप क्या कर सकते हैं, आप बुक खोलें, कोई भी एक चैप्टर देखें जो आपको बहुत पसंद आ रहा है, जिसका टाइटल बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, उसके दो पीस, दो पेज, तीन पेज पढ़ें। एक टारगेट सेट करेंगे, अगर आपने तीन पेज का टारगेट किया तो तीन पेज ही पढ़ें, पाँच का किया पाँच करें, दो का किया दो करें। तो सपोज़ आपने अपना टारगेट हिट किया, नेक्स्ट आप अपने आप को ट्रीट दो किसी भी चीज़ की, मतलब जो भी आपको लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद है वो चीज़ करनी, या फिर खाना पीने में अगर ऐसा है तो वो आप वो पढ़, मतलब आप वो दो, दो पेज पढ़ने के बाद या तीन पेज पढ़ने के बाद। बुक सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बुक सिलेक्शन आप वही करो जो टॉपिक आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। जैसे स्टार्टिंग में जो मैंने फर्स्ट बुक पढ़ी थी अपनी लाइफ की वो थी द सीक्रेट. वो मैंने इसीलिए पिक करी थी क्योंकि मुझे उस टाइम पे मैनिफेस्टेशन और आ, कैसे हमारा हम सोचते हैं और वो चीज़ें एकदम से हो जाती हैं, ये सारी चीज़ें होती कैसे हैं, यूनिवर्स में ये लॉ कैसे काम करता है, और ये सारी चीज़ों का मुझे बड़ा शौक था। मैं उस टाइम पे ट्वेल्थ क्लास में था, हमारी टीचर ने, इंग्लिश टीचर ने मुझे एक्सप्लेन की थी वो सारी चीज़ें, तो मेरा बहुत मन करा था उस बुक को पढ़ने का, मैंने पढ़ा और वो बहुत जल्दी ख़त्म हो गई थी एक दो दिन में, क्योंकि वो इतनी इंटरेस्टिंग थी वो उस टाइम पे मेरे लिए। सेकेंड बुक जो मैंने पिक करी थी वो भी उससे रिलेटेड थी, the power of your subconscious mind, वो भी मैंने बहुत जल्दी ख़त्म करी थी। फिर मैंने थर्ड बुक पिक करी थिंक एंड ग्रो रिच, वो भी उसी से रिलेटेड थी, तो वो भी मैंने बहुत जल्दी ख़त्म करी थी। तो स्टार्टिंग में हमें वही उस टाइप की बुक चूज़ करनी चाहिए जिस टाइप की बुक को पढ़ने का हमें बहुत शौक है, मतलब जिस टाइप जिस टाइप की चीज़ों में हमें इंटरेस्ट आता है हमें उस टाइप की बुक्स को पिक करना चाहिए। छोटे टारगेट रखो यार कि मतलब दो पेज चार पेज का, नेक्स्ट डे अपने आप को कोई ट्रीट दो। और बेस्ट टाइम जो मुझे लगता है पढ़ने का होता है यार वो दिन के रात में पढ़ लो, मतलब डे एंड में पढ़ लो सो, सोते टाइम, क्योंकि स्टार्टिंग में मेरे और आपके जैसे बंदे इतने अनप्रोडक्टिव होते हैं कि दिन भर कुछ नहीं करते और रात में ऐसे सो जाएंगे तो ऐसा लगता है कि यार यार पूरा दिन ही ख़राब हो गया। और वहीं अगर हमने दो तीन पेज पढ़ लिए तो ऐसा लगता है वाओ कुछ तो किया आज। तो और एट the and यार आपको बुक खोलनी पड़ेगी खुद, पढ़नी पड़ेगी खुद से, रीड करनी पड़ेगी खुद से, समझनी पड़ेगी खुद से। तो ट्राई करो, फोर्स करके पढ़ो। और thank you for watching this video, thanks a lot.